Tata bye bye.
Good bye गया।
दोस्तों BGMI battle grounds mobile India Google के प्ले स्टोर और एप्पल के ऐप स्टोर से गायब हो चुकी है। दोस्तों कल रात 10 बजे के करीब मैं सोने जा रहा था बेड के ऊपर और मैं बिस्तर को जाने से पहले मैं थोड़ा ट्विटर चेक करता हूँ कि इंडिया में अभी क्या चल रहा है। जब मैं ट्विटर ओपन किया तो जो बड़े बड़े जो टेक एंथुजियास्टिस्ट हैं उनके उन्होंने ट्वीट कर रखा था कि B G M I remove from play store. मैं देख के पूरा शौक हो गया, भाई क्या हो गया, BGMI क्यों रिमूव हो गया प्ले स्टोर से, अब क्या करेंगे भाई, कैसे खेलेंगे। और यहाँ पे मैं आपको एक मज़ेदार चीज़ बताता हूँ। परसों मैंने BGMI को फ़ोन से अनइंस्टॉल किया था, फिर उसको मैंने इंस्टॉल करने वाला था, मतलब आज उसको इंस्टॉल करने वाला था, लेकिन हो गया टाटा बाय बाय BGMI का। दोस्तों अभी ऐसे कुछ लोग हैं जो सोच रहे होंगे कि BGMI जो है वो ऐप स्टोर या गूगल प्ले स्टोर से यूँ कुछ ग्लिच या कुछ बग के लिए गायब हो गया है। ऐसा अगर आप सोच रहे हो तो इसे आप मन दिमाग से निकाल दो, क्योंकि ये कोई ग्लिच या ये कोई बग नहीं है, ये ban है और इंडिया में BGMI को ban कर दिया गया है। तो, तो BGMI India में तो ban हो गया, क्यों ban हो गया इसका सारे रीज़न बताऊंगा, गूगल ने क्या बताया, गवर्नमेंट ने क्या बताया, सब कुछ बताऊंगा क्या रीज़न था। लेकिन उससे पहले मेरे दिमाग में एक सवाल आ रहा है, आपके मन में तो ज़रूर आ रहा होगा, ये जो लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह जो करते थे या जो BGMI वगैरह प्ले करते थे, तो बड़ा बड़ा जो यूट्यूबर है 4-5 मिलियन का सब्सक्राइबर पकड़ के बैठे हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करते थे, उनका घर अब कैसे चलेगा? BGMI तो हट गया प्ले स्टोर से, अब उनका जो घर परिवार वो कैसे चलेगा? एक दिम-, ये एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में आ रहा है, अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट करके बताना। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा, ये जो BGMI है ये एक PUBG का प्लास्टिक सर्जरी वर्जन है। प्लास्टिक सर्जरी वर्जन इसका मतलब क्या है कि जैसे हम प्लास्टिक सर्जरी करके मतलब एक ह्यूमन बीइंग को हम कुछ बदल देते हैं, उसका फेस में प्लास्टिक सर्जरी करके उसको पूरा बदल देते हैं, उसी तरह से ये जो PUBG था उसी के नेम या उसी के लोगों को थोड़ा मॉडिफाई करके उसके अंदर कुछ फीचर्स वगैरह डाल के एक्स्ट्रा उन्होंने एक BGMI बना दिया था। मतलब PUBG को इन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करके BGMI में कन्वर्ट कर दिया था, ये BGMI बना दिया था। ये एक PUBG, PUBG को ही बदल के BGMI कर दिया था। लेकिन आपको पता होगा PUBG जो था वो सितंबर 2 2020 में ban कर दिया गया था इंडिया में 100 प्लस ऐप के साथ। और इसी साल सिर्फ BGMI को ban नहीं किया गया है, BGMI के साथ साथ 50 प्लस ऐप्स को भी ban किया है गवर्नमेंट ने इंडिया में। और ये जो 50 प्लस ऐप्स हैं ये कुछ टुकुर मुकुर ऐप्स है, कुछ कीबोर्ड ऐप्स है, कुछ कैमरा ऐप्स है, ये कुछ टुकुर मुकुर ऐप्स है। इन्हें क्यों ban किया गया है इसका भी रीजन आगे बताऊंगा, तो इस वीडियो में तक वॉच करना। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले BGMI के रिलेटेड कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी आई थी। बच्चे उनके पेरेंट्स को ना बताए, उनके डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से बहुत सारे पैसे BGMI में लगा देते थे, उड़ा देते थे। और एक हादसा भी हुआ था, एक क्राइम, एक मर्डर के रिलेटेड हादसा हुआ था। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाना चाहता हूँ, आप समझ गए होंगे आप, क्योंकि आप इंटेलिजेंट बंदे हो, आपको सब कुछ समझ में आता है, आप समझ गए होंगे। और ये बस दो ही न्यूज़ नहीं, और भी बहुत सारे न्यूज़ जैसे आई हैं नेगेटिव न्यूज़ BGMI के रिलेटेड, लेकिन अभी तक इसका कोई भी OFFICIAL STATEMENT नहीं आया है गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट ने क्यों ban किया है। दोस्तों गूगल ने अपना OFFICIAL STATEMENT जारी कर दिए क्यों PUBG को अपने प्ले स्टोर से डीलिस्टेड किया है। दोस्तों गूगल ने बताया कि उन्हें गवर्नमेंट से ऑर्डर मिला था BGMI को प्ले स्टोर से हटाने के लिए, और उसी के रीजन उन्होंने प्ले स्टोर से हटाया, प्ले स्टोर से ब्लॉक किया, इंडिया में BGMI को हटा दिया। दोस्तों गूगल का जो OFFICIAL प्रोसेस होता है एक एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से हटाने के प्रोसेस के जरिए BGMI को प्ले स्टोर से हटाया गया है। तो गूगल ने तो अपना OFFICIAL STATEMENT दे दिया, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट के तरफ से कोई भी OFFICIAL STATEMENT नहीं आया है, क्यों उन्होंने हटाया है, क्या रीजन था, ऐसे कुछ उन्होंने क्लैरिफाई नहीं किए या ऐसे ही कुछ स्टेटमेंट उन्होंने नहीं दिया है। लेकिन जो मतलब, अ, सूत्रों से जो पता चल रहा है वो जो दो हादसा हुआ था और बहुत सारे जो हादसा हुआ है उन उसी के रीजन BGMI को प्ले स्टोर से हटाया गया है। दोस्तों सिर्फ BGMI नहीं, BGMI के साथ साथ 50 प्लस एप्लीकेशन को सेक्शन 69 IT act 2000 के जरिए उन सारे एप्लीकेशन को रिमूव किया गया है प्ले स्टोर से। और ये जो 50 प्लस एप्लीकेशन है ये कुछ कुटरू मुटरू एप्लीकेशन थे, जो कीबोर्ड हो गया, ऐसे कुछ फेस कैम वगैरह वगैरह हो गया, ये क्या करते थे कि आपके फ़ोन के जो फाइल मैनेजर हो गया, जो कॉन्टैक्ट्स हो गया या जो मैसेज हो गया, इन सारे परमिशन को ले करके आपके फ़ोन से डाटा कलेक्ट करके ये आपके डाटा के साथ मिस यूज करते थे। दोस्तों इंडिया में एक एनजीओ है प्रहार के नाम से, इन्होंने गवर्नमेंट को नोटिस किया था या गवर्नमेंट को उन्होंने लेटर लिखा था BGMI नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक थ्रेट क्रिएट कर रहा है और इन BGMI को रिमूव करने के लिए इन्होंने नोटिस दिया था गवर्नमेंट को। ये सारे रीजन के लिए BGMI को प्ले स्टोर से रिमूव किया गया है। और इन्होंने ये भी बताया कि जो टेंसेंट है, जो एक चाइनीज़ कंपनी है, चाइनीज़ जो गेम बनाती है, जो टेंसेंट पहले पबजी में था, टेंसेंट बडी से, टेंसेंट गेमिंग बडी के नाम से, और ये जो टेंसेंट कंपनी है इसका BGMI में 15% का शेयर है और ये हमारे डाटा को मिस यूज कर रहे हैं, इसी के रीजन BGMI को हटा गया है। सेक्शन 69 I T act 2000 के जरिए BGMI को इंडिया से बैन किया गया। दोस्तों अगर आप अभी जाके प्ले स्टोर में सर्च करोगे BGMI या बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया तो आपको नहीं मिलेगा भाई, मत ढूंढो। लेकिन अभी भी BGMI जिनके फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल है उनके फ़ोन में चल रहा है, मतलब सर्वर वगैरह बैन नहीं हुआ है, लेकिन ये धीरे धीरे से कुछ दिन में बैन हो जाएगा। लेकिन अभी तक जो न्यू स्टेट जो गेम है वो अभी भी प्ले स्टोर में है, अगर आपको खेलना है जाके आप खेल सकते हो, ट्राई वगैरह कर सकते हो। तो, तो ये था आज की वीडियो, क्यों BGMI ban किया गया है इंडिया में, आपको क्या लग रहा है क्यों बैन किया गया है? अभी तक तो कोई मतलब एक वैलिड रीज़न नहीं आ रहा है, मतलब गवर्नमेंट ने अभी तक उसका OFFICIAL STATEMENT नहीं दिया है। क्या आपको क्या लग रहा है किसके रीज़न बैन हुआ है और या क्या आप BGMI खेल रहे थे, नीचे कमेंट करके बताना। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। दोस्तों यहाँ पे शुरू करता हूँ एंड एंड करने से पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना, आपके दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो BGMI के लवर्स हैं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे या मेरी कंटेंट आपको पसंद आती है, आपको टेक रिलेटेड कंटेंट देखना पसंद है, तो नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना। दोस्तों फाइनली यहाँ पे शुरू करता हूँ एंड फिर मिलता है अगले कंटेंट के साथ नेक्स्ट वीडियो पे। Till then take care, good bye.